आज हम ऐसी मिठाई की रेसिपी लेके आए हैं जिसे आप फेस्टिवल में तो एंजॉय कर ही सकते हैं, साथ में अगर व्रत आपने किया है तो उसमें भी इसे खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी है, मुंह में डालते ही घुल जाएगी। अब बस इसे घर के रखे हुए चीज़ों से हम बना के तैयार करेंगे। इतनी सॉफ्ट, इतनी टेस्टी ये मिठाई है कि एक बार आप बना लो तो इसका स्वाद नहीं भूलोगे, इतनी ये टेस्टी बन के तैयार होती है। तो चलिए आज हम इस मिठाई को बना के तैयार करते हैं बिल्कुल सिंपल तरीके से और बहुत ही कम ingredients इसमें लगते हैं। तो चलिए फिर बना लेते हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं आरती, मेरे यूट्यूब चैनल banao machao में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और जो मिठाई है बिल्कुल देखने में टेम्पटिंग दिखी और रिच फ्लेवर के लिए ये हमने 10 करीबन बादाम लिए हैं और 10 हमने काजू लिया है। इनको हम एक मिक्सी का जार ले लेंगे और बादाम और काजू को डाल के और इनका हमें दरदरा सा पाउडर बना लेना। बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाना है, दरदरा सा ही बना के तैयार करेंगे। तो चलिए इसे दरदरा सा हमने पाउडर बना लिया है। तो देख सकते हैं इसमें थोड़े बड़े बड़े भी टुकड़े दिख रहे हैं, तो इसी तरह का हमें चाहिए। तो ये हमारा बन के तैयार है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो ये हमने कढ़ाई रखा है गैस पे और इसमें मैं ग्लास से नाप के 2 गिलास इसमें दूध डाल रही हूँ। इस रेसिपी में 2 गिलास दूध से ही आप ढेर सारा मिठाई बना के तैयार कर सकते हैं। तो करीबन 1 केजी तक हमारा मिठाई तैयार हुआ था, तो ये 2 गिलास दूध से ही हम बना के तैयार करेंगे। तो हमने 1 गिलास लिया है, 1 गिलास हमने दूध डाल दिया है और उसी गिलास से नाप के मैं दूसरा गिलास भी डालूंगी। दूध को डालने के बाद गैस को हम ऑन करेंगे और गैस को ऑन करके हम दूध को चलाते रहेंगे और इसमें एक उबाल आने तक हम इसे थोड़ा सा पका लेंगे। तो ज़्यादा हमें हाई फ्लेम पे भी नहीं करना है, बिल्कुल मीडियम आंच पे इसे करेंगे। तो हाई फ्लेम पे करेंगे तो दूध तो जल्दी जल्दी उबल के ऊपर तक आ जाएगा और मीडियम पे धीरे धीरे उबलेगा दूध। तो बस इसे हमें कुछ देर इसी तरह से पका लेना है। तो देखिए छोटे छोटे इसमें बबल्स आने लगे हैं, तो मैं इस वक्त इसमें चीनी डाल देती हूँ। तो ये हमने एक कटोरी ली है, इसी से माप करके सारी चीज़ों को डालेंगे। तो हमने एक कटोरी चीनी डाला है इसमें। आप मीठे के हिसाब से थोड़ी सी चीनी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इसे हम चला लेते हैं और एक उबाल आने तक हम चीनी को पका लेंगे। तो जैसे हमारी चीनी पक जाएगी, दूध भी पक जाएगा और इसे हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे कि साइड साइड में जो मलाई लग रही है ये निकलते जाएंगे और इससे जो हमारी बर्फ़ी जो मिठाई है ना बहुत ही टेस्टी बनेगी, बिल्कुल मावा के जैसा इसमें टेस्ट आएगा। तो इस साइड साइड को जो लग रहे उसे हम इस तरह से स्पैचुले से खुरचते जाएंगे ताकि जो लग रही है मलाई इसमें वो मिक्स हो जाए। दूध में बिल्कुल अच्छे से उबाल आ गया है, देख सकते हैं बहुत अच्छे से उबाल आ रहा है। अब इस वक्त मैं इसमें डालूंगी डेसिकेटेड कोकोनट, जिसे हम नारियल का भूरा भी बोलते हैं, नारियल का बुरादा भी बोलते हैं। तो ये हमने कटोरी ली, जिस कटोरी से हमने चीनी डाला था उसी कटोरी से माप कर मैं इसमें 2 कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट डालूंगी।
और इस मिठाई को बनाने में जो मेन इसका सामग्री यानी जो ingredients है वो हमारा डेसिकेटेड कोकोनट है। इसी से ये मिठाई बनके तैयार होगी। तभी हमने दो कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट डाल दिया। जो हमने बादाम और काजू को दरदरा सा पाउडर बनाया था उसे भी मैं इसमें डाल देती हूँ और इसे हमें कंटिन्यू चलाते हुए गाढ़ा करना है। तो कुछ देर में देखिएगा ये बिल्कुल धीरे धीरे गाढ़ा होते जाएगा और साइड साइड की जो मलाई है उसे हम इस तरह से खरोचते जाएंगे ताकि ये मिक्स हो जाए हमारी मिठाई में। और हमें छोड़ना नहीं है, बस इसे कंटिन्यू चलाते रहना है ताकि ये तले में जले नहीं। और इसे मैं कढ़ाई में बना रही, स्टील के कढ़ाई में, तो आराम से बन जाते हैं, नहीं जलते हैं, बस हमें इसे कंटिन्यू चलाना रहता है। तो कुछ देर हुए देखिए कुछ इस तरह से ही गाढ़ा हो गया है। तो अभी हमें बिल्कुल इसे पका लेना है, यानी इसमें बिल्कुल मॉइस्चर नहीं रखना है, ऐसे हमें बिल्कुल गाढ़ा कर लेना है। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, 10 से 15 मिनट लगते हैं इस मिठाई को बनाने में। और धीरे धीरे जो हमारा दूध है गाढ़ा होते जा रहा है, देख सकते हैं। अभी तो ये रबड़ी के जैसा भी दिख रहा है, लेकिन अभी इसे हमें और गाढ़ा करना है। और देखिए अभी जो है बिल्कुल इसका जो मॉइस्चर सूख चुका है, इसमें मैं एक चम्मच देसी घी डाल दे रही हूँ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो जब भी मिठाई बनाना हो और घी डालना हो तो इसमें देसी घी डालेंगे तो इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो अभी हम इन्हें मिक्स कर लेते हैं और गैस का फ्लेम मैंने बिल्कुल लो रखा है। और जैसे कि ये पक चुके हैं बिल्कुल अच्छे से, पेन को छोड़ने लगा है और इतना गाढ़ा हो गया कि कढ़ाई में चिपकने लगा है। अभी इस वक्त मैं क्या करूँगी, थोड़ी सी इसमें फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर डालूँगी। वैसे तो आप बगैर इलायची का भी बना सकते हैं क्योंकि जो कोकोनट का अपना फ्लेवर अलग ही होता है। तो बस मैंने आधे चम्मच डाल दिया इलायची का पाउडर, डाल के इसे भी हम मिक्स कर लेते हैं। और बिल्कुल अच्छे से ये तैयार हो गया है, बहुत अच्छे से गाढ़ा भी हो गया है। अभी मैं गैस को बंद कर दूंगी और इसको हम ठंडा करेंगे। तो कुछ देर हम इस तरह से चलाते रहेंगे कि ताकि ये तले में चिपके नहीं। कढ़ाई अभी बहुत गर्म है और इसे हम ठंडा कर लेंगे। और प्रॉपर देखिए ठंडा हो गया है, तो कुछ इस तरह से ये देख रहे हैं बहुत ही गाढ़ा सा हो गया है। तो इसी तरह का हमें चाहिए और ये ठंडा भी हो चुका है। अभी मैं क्या करूँगी, हाथों से इसके हम बना लेंगे। आप चाहें जैसा चाहें वैसा शेप दे सकते हैं इसका। तो मैं इस तरह से थोड़ा सा सिलेंडर आकार का शेप दूंगी, जिससे बर्फ़ी मिलती है ना इस तरह की, तो थोड़ा सा इस तरह से मैं शेप दूंगी। और जो हमने डेसिकेटेड कोकोनट लिया है उसमें मैं इसे कोट कर दूंगी। तो एक बर्तन में हमने डेसिकेटेड कोकोनट को ले रखा है और उससे हम ऊपर से अच्छे से कोट कर देंगे, क्योंकि हम तो नारियल की मिठाई बनाए हैं, थोड़ा सा ऊपर से दिखेगा तो और ही सुंदर दिखेगा। तो बस इसे हम इस तरह से कोट कर देंगे। आप चाहे तो इसका गोल शेप बना सकते हैं, जैसे पेड़े बनते हैं उस तरह से भी बना सकते हैं, या फिर इस तरह से भी बना सकते हैं।
और सारे नारियल का जो मिठाई हम बना के और एक प्लेट पे हम रख देंगे इस तरह से। तो आप किसी भी फेस्टिवल पे इस मिठाई को बना सकते हैं या फिर व्रत में भी बना सकते हैं, क्योंकि इसमें कोई भी ऐसी ingredients नहीं है जिसे हम व्रत में नहीं खाते हैं। जो हमने डाला है सभी को हम व्रत में खाते हैं, इसलिए आप व्रत में भी इसे आप बना के खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी सी मिठाई बन के हमारी तैयार हुई है और हमने इस तरह के प्लेट में सारे को बना के और लगा दिया है। थोड़ा सा मैं इसके बीच बीच में कलर लगा दूँगी। आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट से भी इसकी गार्निशिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से कलर लगाने से थोड़ा सुंदर दिख रहे हैं, तो मैं थोड़ा सा कलर लगा दे रही हूँ। तो ये मैंने पीला कलर को पानी में घोल लिया है और ये फूड कलर है और इसे हमने लगा दिया है। और थोड़े से मैं इस पर गुलाब की पंखुड़ी लगा दूँगी इस तरह से। तो ये मिठाई की रेसिपी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और इस तरह से हमने मिठाई को अपने सजा दिया है। देखने में बहुत ही सुंदर टेम्पटिंग से लग रहे हैं और काफ़ी टेस्टी से भी बन के तैयार हुए हैं। मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी कि ये इतनी सॉफ्ट है कि मुंह में डालते ही घुल जाएंगे। तो मैं आपको तोड़ के दिखा रही कि कितना सॉफ्ट ये बन के हमारा जो है मिठाई तैयार हुआ है। तो काफ़ी अच्छा बन के तैयार हुआ है। तो आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।